Hey everyone, welcome to Sarkaari Hut once again. तो इस वीडियो में जो है मैं आप सभी के साथ एक इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करने वाला हूं जो इंडियन आर्मी की तरफ से निकाला गया है। और ये जो अपडेट है ये उन सभी कैंडिडेट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिन्होंने ऑलरेडी अपना नर्सिंग कंप्लीट कर लिया है एंड वो अभी किसी भी जॉब के लिए अपना रिक्रूटमेंट के लिए जो है अपना इंतज़ार कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो है इंडियन आर्मी की तरफ से एमएनएस का नोटिफिकेशन निकाला गया है। तो ये जो आपका एमएनएस है ये भी आपका मिलिट्री नर्सिंग सर्विसेज होता है। ठीक है, तो ये वाला एमएनएस उस वाले एमएनएस से अलग है जो आप ट्वेल्थ के बाद देते हो, जो कि आपका नीट स्कोर के बेसिस पर होता है। तो वहां पर क्या होता है, ट्वेल्थ के बाद आपको जब एमएनएस में सिलेक्शन हो जाता है तब आपको चार साल का बीएससी नर्सिंग कोर्स करवाया जाता है और उसके बाद आपकी कमीशनिंग हो जाती है as an officer, as an army officer. यहाँ पर क्या है कि जिन कैंडिडेट ने ऑलरेडी अपने नर्सिंग कंप्लीट किया है, चाहे एमएससी नर्सिंग किया हो, पोस्ट बेसिक नर्सिंग किया हो या बीएससी नर्सिंग किया हो, तो उनका डायरेक्ट जॉब रिक्रूटमेंट होगा यहाँ पे। यानी कि एमएनएस जो आपका क्लास ट्वेल्थ के बाद चार साल का नर्सिंग कोर्स करवाया जाता है वो तो आपने ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है, लेकिन उसके बाद अगर आप इंडियन आर्मी में एज एन ऑफिसर यहाँ पर नर्सिंग ऑफिसर आप जो है एंट्री लेना चाहते हो तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। उसकी जो यहाँ पर रिक्रूटमेंट की वैकेंसी है उसके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन इंडियन आर्मी की तरफ से रिलीज कर दिया गया है। ठीक है, तो इस वीडियो में हम लोग सारे जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इसका जैसे भी सिलेक्शन प्रोसेस है कैसे होता है उसके बारे में सारी डिटेल्स को समझेंगे। क्या क्या एलिजिबिलिटी है, क्या एज लिमिट रहती है, क्या आपकी फिजिकल स्टैंडर्ड्स हैं जो आपके पास होने चाहिए, जिसके जिसके अकॉर्डिंग जो है आप यहाँ पर एलिजिबल हो पाओगे। ठीक है, बाकी इसका एग्जाम वगैरह कैसे होगा, कैसे पूरा मेथड, पूरा इंटरव्यू का क्या प्रोसेस रहेगा, सारी चीजें हम लोग एक एक करके डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आपको पहले एक चीज बता दूं, ये उन कैंडिडेट के लिए है जिन्होंने बीएससी नर्सिंग कोर्स कंप्लीट कर लिया है या फिर पोस्ट बेसिक नर्सिंग कर लिया है, यानी कि जो जीएनएम के बाद होता है, या फिर अगर आपने एमएससी नर्सिंग कोर्स कंप्लीट कर लिया है तभी आप यहाँ पर एलिजिबल हो। ठीक है, तो जो भी इस सिलेक्शन प्रोसेस को पूरा कंप्लीट कर लेगा, सक्सेसफुल कर सक्सेसफुली जो है उसमें मतलब पूरा प्रोसेस उसकी तरफ से कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर उसके बाद उसको आ, मतलब कुछ टाइम की ट्रेनिंग के बाद जो यहाँ पर आपको आर्मी में नर्सिंग ऑफिसर बना दिया जाएगा। ठीक है, इंडियन आर्मी में आपको नर्सिंग ऑफिसर की जो पोस्ट है वो आपको मिल जाएगी। तो आप जो है लेफ्टिनेंट की पोस्ट पे यहाँ पर जो है कमीशन हो जाओगे। तो आपको जितनी भी पर्क्स वगैरह हैं, जितने भी अलाउंसेस वगैरह हैं वो आपको लेफ्टिनेंट रैंक के मिलेंगे और बाकी जो आप अपनी जॉब करोगे वो आप नर्सिंग ऑफिसर की जॉब करोगे। ठीक है, तो काफी अच्छी वैकेंसी है एंड ये वैकेंसी अभी काफी टाइम के बाद आई है because Covid वगैरह के टाइम पे ये वैकेंसी नहीं आई थी, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट नहीं आई थी नर्सिंग कैंडिडेट्स के लिए, तो अभी ये फाइनली आ चुके हैं। तो पूरा डिस्कशन हम लोग करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पर आप देख सकते हो a bright future for aspiring young women. ठीक है, तो अभी एक दो दिन पहले ये नोटिफिकेशन आया है और ये सिर्फ और सिर्फ फीमेल कैंडिडेट के लिए, तो मेल कैंडिडेट यहाँ पर अभी एलिजिबल नहीं है। तो make a move and join the armed forces at short service commission officer in the military nursing services MNS 2023-24। ठीक है, तो 2023-24 यानी कि 2023 से 24 का जो ये सेशन है इसी के बीच का ये रिक्रूटमेंट निकाला गया है। तो यहाँ पर आपकी जो ज्वाइनिंग है वो 2024 में ही होगी और लेकिन प्रोसेस जो है वो इसका अभी दिसंबर से ही स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, इसलिए ये 2023-24 की जो मतलब कैटेगरी में आ रहा है। तो यहाँ पर आपको शॉर्ट सर्विस कमीशनिंग मिलेगी। शॉर्ट शॉर्ट सर्विस कमीशनिंग क्या होती है अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर ये लिखा है पहला पॉइंट कि applications are invited from female candidates who have passed MSc nursing, post basic BSc nursing, BSc nursing for grant of short service commission in the military nursing services. ठीक है, तो ये कोर्सेज अगर आपने किए तो आप यहाँ पर एलिजिबल हो। नेशनलिटी यहाँ पर मांगी गई है, इंडियन सिटीजन आप होनी चाहिए, किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो इंडिया में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आपके पास इंडियन सिटीजनशिप होनी चाहिए। ठीक है, अब क्वालिफिकेशन एंड रजिस्ट्रेशन के बारे में लिखा है कि आपने एमएससी नर्सिंग किया हो या फिर पोस्ट बेसिक नर्सिंग किया हो या फिर बीएससी नर्सिंग किया हो किसी भी आईएनसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, और आपका जो रजिस्ट्रेशन है आरएन और आरएम का स्टेट नर्सिंग काउंसिल से होना चाहिए। ठीक है, तो ये चीज इन्होंने लिखी है। आपके पास जो आपका नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन होता है आरएन और आरएम का, वो आपके पास होना चाहिए। डेट ऑफ बर्थ की अगर हम बात करें, एज लिमिट आपकी क्या है, तो 21 से 35 इयर्स के बीच में अगर आपकी एज है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। इन्होंने डेट ऑफ बर्थ भी यहाँ पर डिस्क्राइब किए, तो उस डेट ऑफ बर्थ को आप चेक कर लो। आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो 25 दिसंबर 1988 से पहले का नहीं होना चाहिए, उसके बाद का हो सकता है, और 26 दिसंबर 2002 से बाद का नहीं होना चाहिए, उससे पहले का होना चाहिए। ठीक है, यानी कि जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो 25 दिसंबर 1988 से 26 दिसंबर 2002 के बीच में लाई करनी चाहिए, या फिर उन इन दोनों डेट्स में भी हो सकती है। अगर आपका बर्थ जो है इन दोनों में से किसी एक डेट पर हुआ तब भी आप एलिजिबल हो, या फिर इस पीरियड के अंदर अंदर आपका डेट ऑफ बर्थ है तो अब आप यहाँ पर एलिजिबल रहोगे। ठीक है, फिजिकल फिटनेस लिखा है कि medical fitness will be assess by as per military standard, तो आपका मेडिकल वगैरह होगा, सब चीजें होंगी, उसमें ये सारी चीजें जो है देखी जाएंगी। ठीक है, अब मेथड ऑफ सिलेक्शन क्या है, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर एक एग्जाम देना होगा जो कि आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, सीबीटी मोड में होगा। तो यहाँ पर जो है आपके कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम में जो है वो आपका फोर्टीन ऑफ जनवरी को होगा। ठीक है, और इंडिया में काफी सारे सेंटर्स होंगे, एनटीए इसका जो है एग्जाम करवा रहा है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, उसको ये अथॉरिटी दी गई है। तो 14 जनवरी 2024 को इसका एग्जाम होगा, लगभग आपके पास एक महीना है अभी तैयारी करने का। इसके एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उन सब पर मैं वीडियोस अपलोड करूंगा। तो जो भी चैनल पर नया है और इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहता है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। इसके रिगार्डिंग आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। मैं पहले भी ऑलरेडी एमएनएस के लिए काफी सारे कैंडिडेट को गाइड कर चुका हूँ, ठीक है, एंड काफी का सिलेक्शन भी हुआ है। तो आपको भी अगर गाइडेंस चाहिए तो यूट्यूब पर फ्री मिलेगी वो आपको सारी गाइडेंस, और किस तरीके से आपको इस पेपर की तैयारी करनी है उस पर भी मैं कंप्लीट डिस्कशन करूंगा। ठीक है, तो यहाँ लिखा है कि सीबीई जो आपका एग्जाम है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम, इसमें आपके एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन होंगे जो कि आपके नर्सिंग सब्जेक्ट से होंगे, इंग्लिश लैंग्वेज से होंगे और जनरल इंटेलिजेंस के क्वेश्चन होंगे, और इसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। ठीक है, तो क्वालिफाइंग मार्क्स यहाँ पर 50% है, 50% तो आपको मिनिमम लेके आने ही है अगर आपको आगे प्रोसेस में जाना है, उससे कम होंगे तो आप तभी बाहर हो जाओगे। ठीक है, उसके बाद आपका स्कोर कार्ड वगैरह जो एनटीए की वेबसाइट पर आ जाएगा और उसके बाद आपकी जो है एक मेरिट लिस्ट आएगी जिसमें शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट दी गई होगी जिनको बाद में इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो पहले आपका सीबीटी एग्जाम होगा, उस एग्जाम के बेसिस पे आपकी एक मेरिट लिस्ट बनेगी। उस मेरिट लिस्ट के बेसिस पर जिसमें उस मेरिट लिस्ट में जितनों का नाम होगा उन कैंडिडेट्स को वहां पर इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और इंटरव्यू जो होगा वो आपका यहाँ पर दिल्ली में होगा, ठीक है। तो आपका एक कॉल अप लेटर आता है और ये इंटरव्यू जो है इसी में इंटरव्यू के साथ साथ आपका मेडिकल एग्जाम भी होगा जिसमें आपका मेडिकल स्टैंडर्ड्स वगैरह सारी चीजें आपकी की जाएंगी, एक्सरे वगैरह होगा, जितनी भी टेस्ट वगैरह होते हैं वो सारी किए जाएंगे। और तीन से पांच दिन का जो है ये आपका मेडिकल और इंटरव्यू का पूरा प्रोसेस चलने वाला है, ठीक है। और यहाँ पर ये लिखा है कि जो आपका एकोमोडेशन है वो आपकी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि दिल्ली अगर आप जाते हो इंटरव्यू देने तो आपको रुकने का, अपने खाने पीने का खुद का इंतजाम खुद से करना होगा, वहां कोई, कोई कुछ भी जो है आपको इस चीज की फैसिलिटी नहीं दी जाएगी, ठीक है। तो मेडिकल एग्जाम के बारे में इन्होंने लिखा हुआ है, जैसे एक्सरे वगैरह होगा आपका, चेस्ट का होगा, यूएसजी होगा, एब्डोमेन का, ये सारी चीजें होंगी, मेडिकल बोर्ड आपका करेगा, ठीक है। और यहाँ पर प्रेगनेंसी के बारे में भी लिखा है, अगर कोई कैंडिडेट है, ठीक है, वो कोई प्रेग्नेंट वगैरह है, तो यहाँ पर ये लिखा है कि the lady candidate will be considered fit twenty four weeks after an uncomplicated vaginal delivery. अगर मान लो किसी की डिलीवरी हो चुकी है तो 24 वीक्स अगर उनको कंप्लीट हो गए तो वो यहाँ पर एलिजिबल है, या फिर एमटीपी या अबॉर्शन किया गया तो उसके 12 हफ्तों के बाद आप एलिजिबल हो, या फिर आपकी सिजेरियन हुई है यानी कि सी सेक्शन, सी सी सेक्शन वाली डिलीवरी हुई है तो उसके 52 वीक्स बाद आप इसके लिए एलिजिबल हो, ठीक है। और इसके बाद जो है फिट और अनफिट जो है वो जो आपका बोर्ड बैठेगा, मेडिकल बोर्ड, वो आपको बताएगा। अगर आप फिट होते हो तो आप आगे जाओगे, अनफिट होते हो तो आपको वहीं से घर भेज दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद लिखा है फाइनल सिलेक्शन जो है वो आपका यहाँ पर आपकी मेरिट के बेसिस पे होगा, मतलब जितने कैंडिडेट फिट होंगे और जितने आपके यहाँ पर टेस्ट में मार्क्स आए होंगे, क्योंकि टेस्ट के मार्क्स यहाँ पर आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, उसी के बेसिस पर आपकी फाइनल मेरिट बनेगी, ठीक है। और टीए का मतलब होता है ट्रैवल अलाउंस, तो जो कैंडिडेट को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा उनको स्लीपर क्लास का जो ट्रेन का फेयर है या जो किराया है वो उनको दिया जाएगा अपने घर से। तो उनको जो अपनी टिकट है वो अपने साथ लेकर आनी होंगी, उस टिकट को वो वहां जमा करेंगे तो उनको जो अपना पैसा है रेल मतलब ट्रैवल का वो उनको मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद एम्प्लॉयबिलिटी के बारे में देखो लिखा है कि candidate selected for grant of SSC यानी कि short service commission in the MNS will be liable to serve for five years, यानी कि पांच साल की आपको गारंटीड जॉब यहां पर दी जाएगी अगर आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाता है। लेकिन उसके बाद आपका जो टर्म है पांच साल का उसको चौदह साल तक बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। Five plus five plus four years, यानी कि आप अगर सही से परफॉर्मेंस वहां करते हो तो पांच साल और बढ़ जाएंगे, फिर अगर सही से आप परफॉर्म करते हो तो चार साल और बढ़ जाएंगे। तो ये पांच साल की तो फिक्स जॉब है, लेकिन उसके बाद आपका जो भी परफॉर्मेंस रहेगा, आपकी हेल्थ वगैरह बिल्कुल फिट रहती है, सब कुछ सही रहता है, तो उसके बाद ये जो जॉब है आपकी फोर्टीन ईयर्स तक एक्सटेंड की जा सकती है, ठीक है। और इसके बाद भी अगर आप बहुत अच्छे से काम करते हो तो आपको यहाँ पर परमानेंट कमीशन दिया जा सकता है, यानी कि अगर आपको परमानेंट कमीशन एक बार मिल जाता है तो फिर आपकी जो रिटायरमेंट है उसकी एज सिक्सटी ईयर्स हो जाएगी, ठीक है।
तो यहाँ पर ये लिखा है कि आपका जो यहाँ पर आ, मतलब ये जो रिक्रूटमेंट किया जाएगा ये आर्मी, नेवी, एयरफोर्स कहीं पर भी किया जा सकता है, ठीक है। तो ये हो गया। और उसके बाद यहाँ पर जो है फिर नेक्स्ट आपका जो यहाँ पर दिया हुआ है एमोलमेंट्स वगैरह दिया है, मतलब ये जो भी आपको बेनिफिट्स वगैरह मिलेंगे, तो लेफ्टिनेंट रैंक के जो भी आपको मतलब अलाउंसेस वगैरह दिए जाते हैं वो सारे आपको भी यहाँ पर दिए जाएंगे on the post of nursing officer, ठीक है। तो एमोलमेंट्स के बारे में हो गया। प्रमोशन के बारे में इन्होंने लिखा है कि जब आपकी एंट्री होगी, जब आपकी ज्वाइनिंग होगी, तो आपको लेफ्टिनेंट की पोस्ट दी जाएगी, यहाँ पे लेफ्टिनेंट की रैंक मिलेगी। उसके बाद तीन साल की जब आपकी सर्विस हो जाएगी तो आपको कैप्टन बना दिया जाएगा। और उसके बाद जब यहाँ पर आपका आठ साल का मतलब सर्विस हो जाती है तो आपको मेजर रैंक दे दी जाएगी, ठीक है। उसके बाद बाकी इन्होंने और भी आगे चीजें दी हैं कि अगर मान लो आपका परमानेंट कमीशन हो जाता है तो इस तरीके से इस ऑर्डर में जो है मेजर के बाद आप लेफ्टिनेंट कर्नल, ठीक है, फिर आपके उसके बाद कर्नल, फिर ब्रिगेडियर, फिर मेजर जनरल, इस तरीके से आप जो है आगे इस फील्ड में जाते रहोगे, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर लिखा है कि nursing officer with BSc nursing qualification are eligible for one year attendant of commission and with MSc nursing qualification are eligible for two years attendant of commission, ठीक है। तो इसके बारे में मेरे को नहीं पता ये चीज़ क्या है, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट है, आ, फिर उसके बाद यहाँ पर जो है परमानेंट कमीशन के बारे में इन्होंने इन्फॉर्मेशन दी है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको बाद में आगे जब ज्वाइनिंग होगी आपकी तब आपको ये सारी चीज़ें पता लगती रहेंगी। उसके बाद यहाँ पर अप्लाई करने का प्रोसेस उन्होंने बताया कि अप्लाई जो आपको करना है एनटीए की वेबसाइट पे जाके करना होगा। और इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आप ग्यारह दिसंबर दो हज़ार तेईस से लेकर छब्बीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक फिल कर सकते हो, ठीक है। तो इलेवन दिसंबर को जो यहाँ पर इसका फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो जाएगा। फॉर्म फिलिंग पर मैं वीडियो बना दूंगा, उस फॉर्म को देखकर आप जो है अपना मतलब उस वीडियो को देखकर आप अपना फॉर्म फिल कर लेना। कोई भी गलती इस फॉर्म में नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर देखो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बहुत स्ट्रिक्ट होता है। तो यहाँ पर छोटी सी भी गलती अगर आपके फॉर्म में हो गई तो हो सकता है कि अगर मान लो आपको इंटरव्यू के लिए कॉल अप लेटर भी आ जाए, वहां पर अगर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो आपको अगर कुछ भी छोटी सी भी गलती निकलती है तो आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो जो भी इंफॉर्मेशन देनी है बिल्कुल सही देनी है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर लिखा है कि एप्लीकेशन फॉर्म की जो फीस है वो आपकी नाइन हंड्रेड रुपीज रहेगी, ठीक है। और उसके बाद आपका एडमिट कार्ड वगैरह ये सब एनटीए की वेबसाइट पर आएगा, तो जितने भी अपडेट्स होंगे मैं सारे आपको फ्यूचर में देता रहूंगा, तो उन सब की टेंशन मत लो। और उसके बाद ये सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है जो आपको इंटरव्यू के टाइम पर ले जाने होंगे, जैसे कि क्लास टेन का सर्टिफिकेट हो गया, और स्टेट नर्सिंग का जो आपका सर्टिफिकेट है बीएससी नर्सिंग वगैरह का वो हो गया, और उसके बाद आपका जो भी आपका स्टेट नर्सिंग काउंसिल का सर्टिफिकेट है वो हो गया, ठीक है, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट और मार्कशीट वगैरह हो गया बीएससी नर्सिंग जो भी आपने कोर्स किया है, और कैरेक्टर सर्टिफिकेट हो गया जो कि आप गैजेटेड ऑफिसर से लेके जाओगे, proof of Indian nationality, Aadhaar card वगैरह हो गया, <clears throat> और एनओसी अगर आपका एम्प्लॉयमेंट है कहीं पर, मतलब कोई भी अगर आपका एम्प्लॉयर है, आप कहीं जॉब कर रहे हो तो वहां से एनओसी सर्टिफिकेट लेना होगा, ठीक है। और ये एक स्टैम्प है, ये सब चीजें मैं आपको बता दूंगा जब आपका फॉर्म फिल होगा, ठीक है। तो ये चीज हो गया, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर जो है फिर ठीक है, फिर इतना कुछ और नहीं है, बस इतनी इन्फॉर्मेशन थी इस नोटिस में। बाकी इसमें ये लिखा है कि इन्फॉर्मेशन जो है वो आपकी join Indian army dot N I C dot in इस ऑफिशियल वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। तो ये सारी आपकी जो है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी इसके बारे में। तो अभी यहाँ पर देखो इन्होंने वैकेंसी के बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं दी कि टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी है, लेकिन हाँ मतलब आप मान सकते हो कि ठीक ठाक अमाउंट में वैकेंसी होगी। मेरे हिसाब से लगभग हंड्रेड के आसपास तो होनी चाहिए, ठीक है। इतनी वैकेंसीज तो मेरे हिसाब से शायद होंगी, हंड्रेड से कम तो मुझे नहीं लगता होंगी। बट ये है कि वैकेंसी के बारे में कुछ भी जब इन्फॉर्मेशन आ जाएगी तब मैं आपको जो है अपडेट कर दूंगा, क्लियर डेटा जब मेरे को मिल जाएगा तब मैं आपको बता दूंगा। तो उसकी चिंता अभी मत करो, बस अपनी तैयारी में लग जाओ, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो। मैं आपको बता दूंगा इसकी प्रिपरेशन जो है कैसे करनी है, आपको सिलेबस जो है किस तरीके से पढ़ना है, किस टाइप के जो क्वेश्चन है वहां पर पूछे जा सकते हैं, क्योंकि ये जो एग्जाम होगा ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, क्योंकि इसी के बेसिस पर जो है आपका मेरिट लिस्ट बनेगी फाइनल वाली, ठीक है। तो अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज को जरूर लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, और बाकी अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में मेरे को बता सकते हो, ओके। और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर कर सकते हो। So thank you and have a nice day.